इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Posch Face Scrub मृत त्वचा को हटाता है और रोम छिद्रों को छोटा करता है। ये दीप्तिमान, सुंदर और यहाँ तक कि त्वचा के साथ छोड़ देता है। ये कठोर स्क्रब्स में से एक नहीं है जो आपकी त्वचा को शुष्क और सूजन छोड़ देता है। ये किसी भी स्तर पर आपकी त्वचा को बिना नुकसान पहुंचाए एक्सफोलिएट करने के लिए 100% ऑर्गेनिक और शाकाहारी फॉर्मूला है। Posch exfoliating deep cleansing scrub न केवल त्वचा को साफ करता है बल्कि त्वचा की प्राकृतिक चमक और नमी को भी बनाए रखता है। स्वस्थ और चमकदार त्वचा के लिए आप इस स्क्रब का इस्तेमाल हफ्ते में एक बार कर सकते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, जोजोबा ऑयल सबसे हल्का फेस ऑयल माना जाता है जिसका लंबे समय तक चलने वाला फॉर्मूला है जो त्वचा को विटामिन ई और बी प्रदान करता है। सभी फेस ऑयल में से जोजोबा में सबसे अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। दो, जोजोबा ऑयल उम्र बढ़ने के संकेतों को धीमा करने में मदद कर सकता है। इसका मतलब है कम झुर्रियां और महीन रेखाएं। इसके अलावा ये चिपचिपाहट रहित, गैर मुहासे पैदा करने वाला, एलर्जी पैदा करने वाला नहीं है और रूखी त्वचा को शांत करता है। तीन, बादाम का तेल मेवों का राजा जोजोबा तेल की तरह आपकी त्वचा को प्रदान करने के लिए अनगिनत लाभ हैं। बादाम के तेल को सबसे अच्छे फेशियल क्लींजर के रूप में जाना जाता है। यह मृत त्वचा से लेकर अतिरिक्त सीबम तक त्वचा की सभी जिद्दी अशुद्धियों को दूर करता है। चार, यह एक उत्कृष्ट मॉइस्चराइजर है और सूखे धब्बे को सर्वोत्तम मॉइस्चराइजेशन प्रदान कर सकता है। पाँच, बादाम के तेल में जिंक की उपस्थिति निशान और निशान को हल्का करने में मदद करती है। छह, बादाम के तेल की आपकी त्वचा से अतिरिक्त सीबम को भंग करने की क्षमता और इसमें विटामिन ए की उपस्थिति आपकी त्वचा को कम प्रवण बनाने में मदद करती है। सात, केसर सबसे महंगा मसाला है और कुछ बेहतरीन सौंदर्य घटकों को स्टोर करने के लिए जाना जाता है। त्वचा को दाग धब्बों से मुक्त, पोषण देने वाला और चमकदार बनाने का इसका गुण सभी को पता है। आठ, इसके अलावा इनमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण भी होते हैं। नौ, समय समय पर त्वचा पर निशान पड़ना बहुत आम बात है, लेकिन केसर ठीक होने की प्रक्रिया को तेज करके इसे ठीक करने में मदद कर सकता है। दस, ये रंजकता को कम करने के लिए जाना जाता है और आपको एक समान त्वचा टोन देता है। ग्यारह, त्वचा से सन टैन हटाने के इसके गुण इसे सभी सौंदर्य उत्साही लोगों का पसंदीदा बनाते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।